Model Activity Task कक्षा नवम श्रेणी का हम लोग जीव विज्ञान के प्रथम भाग का आज समाधान करेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। देखिए पहला नंबर क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया का साफ डायग्राम बनाइए और नीचे दिए गए अंगों को चिन्हित कीजिए। देखिए आप लोग एक साफ डायग्राम बनाइएगा और उसमें इनके विभिन्न प्रकार के नामों का अंकन कीजिएगा, जैसे मैंने किया है। देखिए इस प्रकार माइटोकॉन्ड्रिया का चित्र बना दीजिएगा। ये चित्र बनाने के पश्चात इसके विभिन्न भागों का नाम लिखिएगा। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है क ख ग घ, तो यहाँ पे आप लोग इसका नाम लिख दीजिएगा। नाम लिखना ही पर्याप्त है। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित के आधार पर मोनरा और प्लांटा राज्य में अंतर का वर्णन करें। देखिए इसमें क नंबर दिया हुआ है सेल का प्रकार और सेलुलोज ढांचा। ख नंबर दिया है इकोसिस्टम में इसकी भूमिका। सार्क वर्ग के जीवों की तीन चरित्र विशेषताएं। देखिए विशेषताएं इसमें अलग अलग तरह से क्वेश्चन किया है, तो इसके बारे में हम लोग इस प्रकार लिखेंगे। देखिए यहाँ पे मोन मोनेरा और प्लांटा राज्य में अंतर स्पष्ट मैंने किया है। जैसे कि पहला है, इस जगत में प्राचीनतम सरल तथा पर्योटिक को सम्मिलित किया गया है। कोशिका की उपस्थिति वाले बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जीव सम्मिलित किए गए, तो दोनों अलग अलग करके आप लोग इस प्रकार इसमें अंतर लिख सकते हैं। जैसे सेकंड नंबर में है, देखिए ये सभी जगहों पर पाए जाते हैं तथा स्वयंपोषी और परपोषी हो सकते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करने में सामर्थ्य ये स्वपोषी, मतलब कि मोनोरा होते हैं, इसमें आ, इसमें स्वपोषी और परपोषी होता है, जबकि प्लांटा राज्य में केवल स्वपोषी होता है। तो इसी प्रकार मैंने तीन अंतर लिखा है, तो आप लोग भी ये टोटल चार अंतर लिखा है, चार अंतर लिख दीजिएगा। उसके बाद देखिए नीचे के क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि सेल का प्रकार और सेलुलोज ढांचा, सेल का प्रकार और सेलुलोज ढांचा के बारे में आप लोग को लिखना है, तो मैंने लिख दिया है। ठीक इसी प्रकार आप लोग भी लिख दीजिएगा तो हो जाएगा। उसके बाद बढ़ते हैं एक का दो का ख की ओर। देखिए सेलुलोज नामक रासायनिक यौगिक की बनी कोशिका भित्ति पादप कोशिका की बाहरी दीवार होती है। कोशिका को एक नियंत्रित आकृति प्रदान करता है। रासायनिक पदार्थ में निर्मित होने के कारण इसे निर्जीव कहा जाता है। तो इतना लिखना ही पर्याप्त है। देखिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर इसी में था, लेकिन इसमें पूछा था कि सार्क वर्ग के जीवों की विशेषता बताइए। सार्क वर्ग के जीवों की विशेषता लिखना है, तो मैंने लिख दिया है। सार्क वर्ग की मछलियां क्रियाशील तथा मछलियों को खाने वाली होती है। सामान्यतः सार्क वर्ग के जीव नीले तथा सफेद रंगों के होते हैं। इसके त्वचा छोटे छोटे भट्टब सलकों से ढके होते हैं के कारण खुरदुरे होते हैं। इसका शरीर खुरदुरा होता है। इनके शरीर शरीर साधारणतः मछलियों के आकार का होता है। पोत नुकीला होता है और इस प्रकार आप लोग लिख दीजिएगा। और छठा नंबर मैंने लास्ट लिखा है, शिकार को खोजने के लिए इनकी गृह इंद्रियां विशेष रूप से विकसित रहती है। इतना ही लिखना पर्याप्त। सीओडीडोसिलोम युक्त एक जीव का नाम और प्रजातियों के वर्गीकरण की दो विशेषता भी लिखो, जो कि ऑर्थोपोडा वर्गीकरण करण के साथ कॉकरोच को शामिल करने में संबंधित हो। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में बहुत ही तरह से कमियां हैं, तो उन कमियों को मैंने लेते हुए लिख दिया है आंसर जि, जिस प्रकार होगा, क्योंकि ये इसका जो सटीक आंसर नहीं मिल रहा था तो मैंने इस प्रकार लिख दिया है। आ, मकड़ी, झींगा, बिच्छू संघ ऑर्थोपोडा की स्थापना वन सिब्लोड ने किया था। यह जंतुओं का सबसे बड़ा संघ है। इसके अंतर्गत लगभग पचासी प्रतिशत जंतु आते हैं। ये सर्वव्यापी होते हैं। इनके आ, कुछ मुख्य लक्षण निम्नवत है। देखिए इसका लक्षण को मैंने लिखा है, तो आप लोग भी लक्षण को लिख दीजिएगा। यह देखिए पहला नंबर, यह संघ के सदस्य जल, स्थल, वायु में पाए जाते हैं। ये देखिए तीनों जगह पाए जाते हैं। जबकि दूसरा नंबर, शरीर पर काइटिन से बना खंडी खंडीय बाह्य कंकाल होते हैं। जंतु निर्मोचन द्वारा वृद्धि करते हैं। देखिए तीसरा नंबर, मुख्य उपांग चूस, ठोछन तथा काटने और कुतरने के लिए विकसित होता है। उत्सर्ज ऐसे करके आप लोग लिख दीजिएगा। पांच मैंने लिखा है, आप लोगों ने भी, आप लोग भी पांच लिख दीजिएगा। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन, चौथा बोलिए या अंतिम बोलिए, मानव देह में विटामिन ए और विटामिन डी की भूमिका क्या होती है और विभाजन कला की विशेषता। देखिए विटामिन ए और विटामिन डी की भूमिका को आप लोग लिख दीजिएगा। पहले विटामिन डी ए पाया किसमें जाता है? गाजर, टमाटर, पालक, पालक, मटर, हरी साग सब्जियां आदि में। देखिए भूमिका लिख दीजिएगा आप। तो हरी साग सब्जी आदि से प्राप्त होने वाली विटामिन ए रासायनिक नाम रेटिनॉल तथा एंटीजियोथैलिमिक है। वसा में घुलनशील इस विटामिन का सूत्र C twenty H thirty O होता है। इसका कार्य नेत्रों की ज्योति के साथ साथ हड्डियों की वृद्धि करना। इसकी कमी से मानव में रतौंधी रोग हो जाता है। जो रतौंधी रोग वह रोग होता है जो रात में दिखाई नहीं देता। विटामिन डी की भूमिका, देखिए विटामिन डी की भूमिका ठीक जैसे मैंने विटामिन ए के लिखा है उसी प्रकार आप लोग तो डी का भी लिख दीजिएगा। यह इसके स्रोत का लिख दीजिएगा नाम, पत्ता गोभी, मक्खन, दूध, पनीर इत्यादि से प्राप्त होता है। देखिए इसमें क्या होता है, सबसे पर, इसकी कमी से बच्चे में सुखंडी रोग और वयस्कों में ऑस्टोमेलियस जैसे विकृतियां दिखाई देती है। तो इसका यही भूमिका है। विभाजन कला की विशेषताएं, पौधों में कायिक तथा वर्धी वर्गों में मिलने वाले ये ऊतक ऐसे कोशिका के बने होते हैं जिसमें विभाजन की क्षमता हो या वे कोशिका जो विभाजित होने वाली हो अथवा हो रही हो। इस ऊतक में मिलने वाले अपरिपक्व कोशिकाएं ही होती है। संघन जीव द्रव्य युक्त पतली कोशिका भित्ति एवं सुस्पष्ट केंद्र वाले विभाजी ऊतक की विशेषता विशेषता आकार में समव्यापी होता है। इनमें पाई जाने वाली रिक्तियां छोटे छोटे होते हैं अथवा अनुपस्थित रहते। इतना ही लिखना पर्याप्त।